नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। हम जो राजनीतिक चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं, मैं सुनील कुमार और हमारे राजनीतिक विश्लेषक शशांक तिवारी, हम छत्तीसगढ़ की 11 सीटों पर भाजपा के जो उम्मीदवार लाए गए हैं, जिनके नाम घोषित हो गए हैं, उनकी चर्चा कर रहे हैं। पिछले एपिसोड में आपने राजनांदगांव तक का सुना था, छह सीटों का। लंबी हो गई थी बातचीत, इसलिए उसको खत्म करना पड़ा। लोग मुझको फ़ोन करके बोलते हैं, यार रात की नींद हराम होती है, सुनते हुए बंद करते नहीं बनता, थोड़ा छोटा बनाया करो। पौन घंटा आधा घंटा करीब हो गया होगा पिछले एपिसोड में, तो ये आगे आप सुनिएगा। इसके बाद हम राजनांदगांव के बाद की दुर्ग सीट और उसके आगे की चर्चा आज यहाँ आपके सामने करने जा रहे हैं। इसको सुनिए, बड़ी दिलचस्प बातें हैं। दुर्ग दुर्ग सीट पे आ जाएं।
जी।
दुर्ग का इतिहास आपको जरा सा बतला देता हूँ। bhupesh baghel यहाँ से लड़े थे 2004 का लोकसभा का चुनाव और ताराचंद साहू थे भाजपा के। यहाँ पे bhupesh baghel इकसठ हजार से हार गए थे।
जी।
bhupesh baghel दो बार लोकसभा लड़े, एक बार दुर्ग से, एक बार रायपुर से, दोनों बार हारे वो।
रायपुर से। जी।
खैर ठीक है, हारने से कुछ नहीं होता, हार के भी बड़े नेता बने वो दो दो बार हारने के बाद।
जी।
2009 का चुनाव, प्रदीप चौबे दोस्त हैं हमारे, रविंद्र चौबे जी जो मंत्री थे उनके बड़े भाई हैं, ये चुनाव लड़े। सरोज पांडे से ये नौ हज़ार नौ सौ चौवन वोट से हारे, बहुत थोड़े से वोट से हारे, करीब करीब जीत जाते थे, दस हजार वोट और मिल जाता इनको तो।
जी। जी।
सरोज पांडे से जरा से वोटों से हार गए। हाँ, ताराचंद साहू को दो लाख इकसठ हजार वोट मिले थे इंडिपेंडेंट इस चुनाव में, 2009 के चुनाव में।
जी। जी।
तो भाजपा के वोट कटे ज़्यादा होंगे इसमें, क्योंकि भाजपा के थे।
जी जी। भाजपा के थे।
उसके बावजूद प्रदीप चौबे 9000 से हार पाए थे, नहीं तो हो सकता नब्बे हजार से हार हुई रहती।
जी। जी।
ठीक, 2014 मोदी लहर का चुनाव, ताम्रध्वज साहू यहाँ से कांग्रेस के कैंडिडेट थे। सरोज पांडे फिर सिटिंग एमपी थी, ये बीजेपी की तरफ से लड़ी। ताम्रध्वज 16,848 वोट से जीत गए।
जी।
ये वही चुनाव था जब ताम्रध्वज पूरे छत्तीसगढ़ से अकेले लोकसभा सदस्य थे, जिससे दिल्ली में खूब महत्व मिला।
अकेले थे। जी। जी।
खड़गे से लेके सोनिया राहुल सब लोग पहचान गए, इनको सीडब्ल्यूसी का मेंबर बनाया गया और ओबीसी प्रकोष्ठ का पूरे देश का अध्यक्ष बनाया गया।
जी। जी।
ऐसे ही था,
जी। तकरीबन मुख्यमंत्री बन भी गए थे।
तकरीबन मुख्यमंत्री बन गए थे, बाद में बने थे थोड़ा सा आगे 2014 के बाद 2018 में जब बारी आई तो ताम्रध्वज के फटाके फूट गए।
जी। अठारह में।
ताम्रध्वज का क्या, और नगाड़े बज गए वहाँ पे उनके।
बाद में bhupesh baghel और टी एस सिंहदेव ने मिलकर ताम्रध्वज के सामने परोसी गई थाली को खींचा और कहा राहुल गांधी को, हम दोनों मिलके आधा आधा रोटी पे गुजारा कर लेंगे, लेकिन ताम्रध्वज को आपने दिया तो हम लोग न मंत्री बनेंगे, न प्रदेश अध्यक्ष बनेंगे, न विधानसभा अध्यक्ष बनेंगे, हम कुछ भी नहीं बनेंगे, आप चला लो सरकार को।
जी।
दबाव में आ गए राहुल गांधी। उस समय तक असल में भारत जोड़ो यात्रा का अनुभव नहीं था उनका, कमजोर नेता थे। साढ़े तीन चार हजार कितना किलोमीटर वो चले हैं तो उससे मजबूत नेता बने, ऐसे ही था।
जी।
तो ताम्रध्वज के सामने परोसी गई थाली को भूपेश और टी एस सिंहदेव ने मिलके खींचा था। भूपेश को तो पूरी रोटी मिल गई, टी एस सिंहदेव के हाथ में कुछ भी नहीं आया। थाली मांझना भी नसीब नहीं हुआ 2018 के चुनाव में, 2023 के चुनाव में ऐसे ही हुआ।
जी। जी। बिल्कुल।
2019 का चुनाव, यहाँ से प्रतिमा चंद्राकर भूतपूर्व विधायक थी, ये ये भूपेश के राजनीतिक गुरु थे।
जी। जी।
क्या नाम था उनका?
वासुदेव चंद्राकर।
वासुदेव चंद्राकर, उनकी बेटी थी प्रतिमा चंद्राकर। ये पहले भूपेश जब विधायक थे उस समय ये भी विधायक रह चुकी थी।
जी।
इनको और विजय बघेल का आमने सामने मुकाबला हुआ। बीजेपी के विजय बघेल तीन लाख नब्बे हजार वोट से जीते थे, प्रतिमा चंद्राकर को हराकर। दोनों ही कुर्मी समाज के थे, ऐसे ही था।
जी। जी।
ये 2019 हो गया। इसके बाद विजय बघेल को अभी पिछले विधानसभा चुनाव में bhupesh baghel के खिलाफ उतारा गया।
जी।
मामूली वोटों से हारे हैं वो, बहुत लंबे चौड़े वोटों से नहीं हारे हैं।
जी। 2018 की तुलना में 10,000 लीड कम हुई है अभी इस बार bhupesh baghel की, तो अच्छी कड़ी टक्कर दी थी शुरू के चार
हाँ। हाँ। हाँ, अच्छी कड़ी टक्कर दी थी। और दूसरा ये है कि कुल मिलाकर जो दुर्ग संसदीय सीट है, इस पे कांग्रेस पार्टी अभी भी सवा लाख से ज़्यादा के गड्ढे में रही विधानसभा चुनाव में।
जी। जी। जी।
कुल मिलाकर बहुत बुरी तरह हारी है कांग्रेस, सवा लाख के गड्ढे में है कांग्रेस।
बुरी तरह हारी। जी। जी।
अब क्या लग रहा है आपको, यहाँ कांग्रेस का कौन रहेगा? नहीं, अपन पहले बीजेपी की बात करें।
जी। जी, अभी
विजय विजय बघेल को यहाँ टिकट दी गई है दोबारा,
जी, विजय बघेल और संतोष पांडे दो ही रिपीट हुए।
दो ही रिपीट हुए हैं।
जी। और विजय बघेल पांच सांसद तो रहे हैं और अब जो मुख्यमंत्री के खिलाफ लड़के एक साबित हरा चुके हैं, कई हरा चुके हैं और संगठन में भी बड़े पदों पर रहे हैं, जो नगर पालिका से लेके और भी अलग अलग पदों पर।
हम्म, एक बार हरा भी चुके हैं भूपेश को वहां से। हम्म हम्म भाजपा अभी 2018 के, दो, 2023 का जो विधानसभा चुनाव जीती है, इसमें घोषणा पत्र कमेटी के शायद अध्यक्ष या संयोजक थे, यही थे विजय बघेल।
जी। कन्वीनर यही थे विजय बघेल।
हाँ।
अब सवाल ये ये पूरे पाँच साल काफ़ी मुखर रहे हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं, इनकी सक्रियता में किसी तरह का किंतु परंतु नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये देखते हैं कि कांग्रेस से उम्मीदवार कौन होता है, क्योंकि यहाँ मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री का क्षेत्र भी है, पूर्व गृह मंत्री का क्षेत्र भी है, और चार पांच मंत्री रविंद्र चौबे और भी यहाँ रहे, ये अलग बात है, ये सब चुनाव हार गए हैं।
हाँ। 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 सब हार गए हैं।
अब ताम्रध्वज साहू की पहली पसंद है दुर्ग।
हम्म।
अभी आ, मुझे किसी ने बताया है कि उन्होंने दौरा शुरू कर दिया है दुर्ग में और बैठकें ले रहे हैं।
हम्म हम्म। ताम्रध्वज को डर नहीं लग रहा है कि कोई हराएंगे उसको वहां?
देखिए, डर पहले भी रहा था, वो ऐसा करिश्मा दो हज़ार चार चौदह में कर चुके हैं कि 2013 में विधानसभा चुनाव हारे तो 2014 में लोकसभा जीत गए थे।
हम्म। हम्म।
उनको ऐसा लगता है कि शायद वैसी स्थिति फिर बन जाए।
फिर बन जाए।
अब हालांकि सीएम bhupesh baghel की पसंद राजेंद्र साहू हैं, जो पुराना जिला पंचायत के जिला ये जिला सहकारी बैंक के अध्यक्ष थे हैं, और भी कई नाम हैं, लेकिन मजबूत नाम साहू की तरफ रुझान है इनका।
हाँ। अध्यक्ष हैं। हम्म। हम्म हम्म।
और चूंकि खड़के से सीधे संबंध है ताम्रध्वज के, तो मोटे तौर पे बहुत सारे लोग ये मान रहे हैं कि ताम्रध्वज यहाँ से टिकट लाने में सफल रहेंगे।
हाँ हाँ। ऐसा यानी लड़ना चाह भी रहे हैं।
जी जी।
ठीक है, चलिए, तो विजय बघेल के पक्ष में ये बात है कि सवा लाख से ज़्यादा वोटों से बीजेपी की अभी लीड है दुर्ग संसदीय सीट में।
जी लीड है जी।
विजय बघेल बहुत ही जाना पहचाना चेहरा है, भिलाई में रहते हैं, सेक्टर में बीएसपी के मकान में रहते हैं।
जी। जी। जी।
मैं खुद इनके घर गया हूँ एक दो बार, सैकड़ों लोगों की भीड़ लगे रहती है, लोग अपने काम लेकर आए रहते हैं इनके पास में बिना चुनाव के भी।
जी। जी।
तो लोकप्रिय नेता हैं और मेहनत करते हैं वहाँ पे।
जी। मेहनत करते हैं।
इनका खुद का पारिवारिक घर जो है यहीं पे उरला नाम का गांव है, जो दुग्ध महासंघ का जो कुम्हारी के पास जो प्लांट है उसके बगल में उरला नाम का गांव है, वहीं के रहने वाले हैं विजय बघेल।
जी।
इनका पुरखों का मकान वहीं पर है, उसी इलाके में।
जी। जी।
तो कुल मिलाकर इनके पक्ष में कई चीज़ें वहाँ पे दिखती है। देखना है कांग्रेस किसको देती है टिकट वहाँ पे, फिर अपन चर्चा करेंगे उसके बारे में।
जी। जी।
मैं रायपुर सीट को आखिरी के लिए रखता हूँ चर्चा के लिए, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि जो रसमलाई रहती है वो खाने के आखिरी में परोसी जाती है, तो मैं बीच में नहीं परोस रहा हूँ।
जी। जी।
अभी हम दही बड़े पे आते हैं महासमुंद सीट पर।
जी।
महासमुंद सीट का इतिहास थोड़ा सा बतला दूं आपको मैं। जोगी यहाँ कांग्रेस के कैंडिडेट थे, 2004 में विद्याचरण शुक्ल बीजेपी की तरफ से थे, एक लाख अट्ठारह हजार से जीते थे जोगी।
जी। जी।
मुख्यमंत्री रहते हुए पूरा का पूरा अपना चुनाव हार चुके थे, पार्टी से निलंबित हो चुके थे।
जी।
जोगी का जादू कुछ ऐसा था सोनिया गांधी के ऊपर। कुछ लोगों का कहना है कि चर्च की वजह से था, मुझको नहीं मालूम, मैं नास्तिक आदमी हूँ, मैं मंदिर मस्जिद चर्च जानता नहीं हूँ। लोगों का कहना है ऐसा कि चर्च की वजह से जोगी का निलंबन भी खत्म हुआ, कैंडिडेट भी बन गए 2004 में एक लाख अठारह हज़ार से जीत भी गए। विद्याचरण शुक्ल पूरी ज़िंदगी कांग्रेस में रहते आए थे, वो भाजपा की तरफ से लड़े।
जी।
तो भाजपा के लोगों को समझ में नहीं आया क्या हो गया है, हम पूरी ज़िंदगी इनका विरोध करते रहे, अब इनके लिए वोट कैसे मांगे। इसी असमंजस में विद्याचरण निपट गए 2004 में। अब 2009 का चुनाव आया तो यहाँ से मोतीलाल साहू और चंदूलाल साहू, ये दो लोग चुनाव लड़े। मोतीलाल साहू कांग्रेस के थे, चंदूलाल साहू बीजेपी के थे। यहाँ पर कांग्रेस इक्यावन हज़ार वोट से हार गई थी 2009। 2014 में आते हैं, फिर अजीत जोगी आए। अजीत जोगी के मुकाबले में लिस्ट देख रहा हूँ, बड़ा दिलचस्प है आपको देखना। जोगी के मुकाबले कौन खड़े थे देखिए, चंदूलाल साहू, चंदूलाल साहू, चंदूलाल साहू, चंदूलाल साहू।
जी।
ये इसलिए है कि मेरे पास कुल पांच कैंडिडेट के नाम हैं, उससे ज़्यादा कैंडिडेट के नाम नहीं है। इसके आगे नीचे और दस बारह चंदूलाल साहू थे। दस बारह मजाक की बात है, कुल शायद छः या सात चंदूलाल साहू थे।
चलो।
तो बीजेपी के चंदूलाल साहू के मुकाबले जोगी ने ढूंढ ढूंढ के पूरी वोटर लिस्ट देख देख के जो चंदूलाल साहू दिखा उसको जोगी ने यहाँ से खड़ा करवा दिया था।
जी।
और नामांकन भरने के बाद बाकी सारे चंदूलाल साहू गायब हो गए थे।
जी।
लोगों ने चंदूलाल साहू बीजेपी के जो थे उनसे पूछा कि आपने इतने ज़्यादा फार्म क्यों भर दिए हो, आप ही तीन चार पांच चुनाव चिन्ह पा गए हो। चंदूलाल साहू को ये समझाते हुए निकल गया पूरा चुनाव कि बाकी चंदूलाल मैं नहीं हूँ, वो दूसरे वाले हैं।
जी।
ऐसे में जोगी कुल 1200 वोट से हारे थे वहाँ पे 2014 में, कुल 1200 वोट से, इतना सारा तिकड़म करके।
जी।
एक चंदूलाल को 20,000, एक को 12,000, एक को 10,000, इसके नीचे वाले चंदूलाल मेरे पास नहीं है। कुल मिलाकर साठ सत्तर हजार बाकी चंदूलाल पा गए थे। ऐसा खेल था वहाँ पे। पूरा हिंदुस्तान से लोग इस मॉडल को स्टडी करने आए थे कि कैसे एक ही नाम के लोगों को खड़ा करके वोटरों को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। ये मॉडल को आईआईएम वगैरह के लोग स्टडी करने आए थे।
इस इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है, ये सूर्यकांत तिवारी जो जेल में हैं और अमित जोगी, ये दोनों की भी रणनीति थी ये, ऐसा कहते हैं।
2014 का महा हाँ हाँ हाँ, ये दोनों की रणनीति थी। अभी दो में से कौन जेल में है बोले आप?
सूर्यकांत तिवारी।
अच्छा, सूर्यकांत जेल में है। मैं थोड़ा सुनने में मेरे को गलतफहमी हो रही थी। 2019 का चुनाव लोकसभा का, ये मोदी के लहर का दूसरा चुनाव था। यहाँ से कांग्रेस ने धनेंद्र साहू को टिकट दिया। भाजपा ने तो सब बल्ब बदल दिए थे 2019 में, एक भी पुराना नहीं था। वहां से चुन्नीलाल साहू को टिकट दी गई। चुन्नीलाल साहू नब्बे हजार वोटों से जीते, जरा सा 200 कम है, नब्बे हजार वोटों से जीते चुन्नीलाल साहू 2019 का चुनाव। इसके बाद विधानसभा का चुनाव हुआ 2023 का, इसमें कांग्रेस पार्टी 9000 वोट से जीत गई।
जी।
जीत गई या नहीं? जो महासमुंद संसदीय सीट में जितनी सीटें आती हैं विधानसभा की, उसमें कांग्रेस नौ हज़ार चार सौ तिरासी वोटों से आगे है।
बड़ा था जी।
बड़ी दिलचस्प है, कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है ये सीट, पॉजिटिव सीट है ये।
जी।
जांजगीर चांपा के बाद में ये एक पॉजिटिव सीट है ये, ऐसा ही है।
जी। जी।
इस बार किसको दी है भाजपा ने टिकट?
देखिए, ये इस बार बसना की विधायक रही है पूर्व में, अभी संसदीय सचिव थी रूप कुमारी चौधरी, जिला अध्यक्ष भी है, उनको प्रत्याशी बनाया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये विधानसभा टिकट मांग रही थी, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला, संपत अग्रवाल को दे दिए।
हाँ। हम्म। हाँ।
अब थोड़ा सा ये है कि आमतौर पे अगरिया समाज से सालों बाद मतलब लोकसभा टिकट दी गई है, एक बड़ी बात ये है।
हम्म। किसी को लोकसभा की टिकट मिली है। हम्म।
और रूप कुमारी के टिकट वैसे यहाँ से अजय चंद्राकर भी टिकट चाह रहे थे, उनकी इच्छा थी, क्लस्टर के प्रभारी भी हैं, लेकिन मुझे लगता है कुछ हद तक उनकी भी सलाह ली गई है प्रत्याशी चयन में।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो रूप कुमार
मुझको कोई कह रहा था कि अमर अग्रवाल और राजेश मूणत रोज मंदिर जाते थे कि अजय चंद्राकर को यहाँ से टिकट मिल जाए महासमुंद से, ऐसे ही था क्या?
जी जी <laughs> तो अब इस
यानी यानी एक एक मंत्री पद जो खाली है, अगर ये तीन में से कोई एक जो क्लस्टर प्रभारी थे अजय चंद्राकर को महासमुंद से मिल जाए तो उस एक मंत्री की कुर्सी के लिए राजेश मूणत और अमर अग्रवाल यही बचते।
जी। जी। नहीं, इसके अलावा धर्म कौशिक भी मजबूत दावेदार हैं।
अच्छा, धर्म कौशिक भी हैं।
जी।
ठीक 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 ठीक।
जी। तो इतना आसान भी नहीं था।
हाँ।
तो रूप कुमारी चौधरी महासमुंद, ये क्या है, तो तीन फैला हुआ क्षेत्र है, धमतरी अलग हो जाता है, गरियाबंद जिला अलग हो जाता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये एक बेल्ट में तो जाना पहचाना नाम है, दूसरे बेल्ट के लिए खाली है, लेकिन वहाँ मजबूत नेता हैं अजय चंद्राकर, वहाँ के प्रभारी भी हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और अब ये देखना है कि कांग्रेस से कौन होते हैं।
हम्म।
कांग्रेस से बहुत सारे नाम, जैसे ताम्रध्वज को सलाह दिए गए कि आप वहाँ लड़िए।
हाँ हाँ।
इसके अलावा पुराने विधायक थे जिनके टिकट काटी, विनोद चंद्राकर।
आप कभी ताश खेले हो क्या? ताश का खेल नहीं खेले हो? उसमें एक पपलू होता है जिसको कहीं भी फिट कर देते हैं। मुझको लग रहा है ताम्रध्वज साहू जो हैं कांग्रेस के पपलू हो गए, तीन तीन सीट पे नाम चल रहा है।
जी। जी। जी।
bhupesh baghel भी वैसे ही हैं, दुर्ग, नांदगांव और रायपुर तीनों जगह से नाम चल रहा है bhupesh baghel का।
जी। जी।
लेकिन रायपुर का भी चर्चा मैं नहीं कर रहा हूँ, आखिरी में आऊँगा।
जी।
रसमलाई है वो। हाँ
जी। तो विनोद चंद्राकर का भी नाम चल रहा है।
हाँ,
इसके अलावा पुराने जो विधायक
ये विनोद चंद्राकर वही जो
संसदीय सचिव थे, हाँ, इंटरव्यू किया था।
नहीं, हमने जहाँ इंटरव्यू किया था यहाँ पे, उनका याद है ना आपको?
जी।
वहाँ पे मेडिकल कॉलेज की मान्यता के लिए विनोद चंद्राकर अपने दुकान के चेकबुक से चेक दे के मुर्दा खरीद के लाए थे।
जी।
ये वही है ना?
जी।
हैं?
जी।
मेडिकल कॉलेज महासमुंद की मान्यता मिल जाए इसलिए मेडिकल कमीशन ऑफ इंडिया की टीम जब आ रही थी, डीन ने कहा मुर्दा नहीं है हमारे पास।
जिंदा व्यक्ति की वजह से मान्यता नहीं मिलती, मुर्दे से मान्यता मिलती है। तो विधायक विनोद चंद्राकर अपने चेकबुक से पैसा दे के मुर्दा खरीद के लाए थे और डीन को बोले ले आप अपना मुर्दा संभालो।
जी, इस तरह है। और धनेश साहू की भी इच्छा है, अमितेश शुक्ला अपने बेटों का चाह रहे हैं।
हम्म। अपने बेटे के लिए चाह रहे हैं। तो कौन सी पीढ़ी हो जाएगी? रविशंकर शुक्ला, श्यामाचरण शुक्ला, अमितेश शुक्ला और अमितेश के बेटे भवानी।
भवानी भवान आदि दो बेटे।
अब पता नहीं कौन से बेटे का बात कर रहे हैं वो।
जी
तो ये चौथी पीढ़ी हो जाएगी यहाँ पे अगर उनको मिलता है तो।
जी जी, तो उनके लिए लगे हुए हैं।
अच्छा। हम्म।
इसके अलावा धनेश साहू हैं, वो एक बार लड़ चुके हैं, विधानसभा चुनाव हार चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी भी इच्छा है कि अगर उन्हें टिकट मिल जाए तो वो लड़ लें।
हम्म।
प्रदेश कांग्रेस के महामंत्री रहे चंद्रशेखर शुक्ला, मीरजीत चावला, ये लोग भी मेहनत कर रहे हैं।
हम्म।
तो इस तरह का है मामला।
ऐसा। लेकिन कुल मिलाकर वहाँ पे बीजेपी ने जिनको टिकट दिया है वो एक महिला कोटा भी पूरा हो रहा है, ओबीसी कोटा भी पूरा हो रहा है बीजेपी का, ये दो कोटा उससे फुलफिल हो रहा है।
जी जी जी, फुलफिल हो रहा है।
ऐसे ही है।
जी
अपन अगले सीट पे आते हैं, लंबी चल जाएगी बात नहीं तो बस्तर पे आ जाते हैं।
जी
बस्तर जो है 2004 में महेंद्र कर्मा यहाँ से थे और बलीराम कश्यप थे। बलीराम कश्यप ने चौवन हजार वोटों से बस्तर टाइगर महेंद्र कर्मा को हराया था। दूसरा 2009 का चुनाव शंकर सोढ़ी और बलीराम कश्यप लड़े थे, इसमें एक लाख वोट से जीत गए थे बलीराम कश्यप।
जी जी जी
ऐसे ही था, एक लाख वोट, चौवन हजार से बढ़ के करीब दुगना हो गया था। इसके बाद बलीराम कश्यप की जगह दिनेश कश्यप उनके बेटे चुनाव लड़े 2014 में। दीपक कर्मा ये लड़े महेंद्र कर्मा के बेटे, ऐसे ही है।
जी जी
तो ये दोनों दो पिता थे, महेंद्र कर्मा बलीराम कश्यप, इनकी जगह दीपक कर्मा दिनेश कश्यप, ये दो लोग चुनाव लड़े।
जी
दो देखिए 2014 से 2000, 2004 से 2014 का चुनाव 10 बरस में अगली पीढ़ी चुनाव लड़ने उतर आई थी।
जी
मोदी की लहर थी, सवा लाख वोट से दिनेश कश्यप यहाँ जीत गए थे।
जी
2019 फिर मोदी की लहर का दूसरा सैलाब था, लेकिन यहाँ पे दीपक बैज जो हैं कांग्रेस पार्टी के, वो 7000 वोट से जीत गए थे। भाजपा के बैदूराम कश्यप यहाँ से हार गए थे।
जी
ये छत्तीसगढ़ में दो में से एक सीट थी कांग्रेस की जीतने वाली मोदी लहर के बावजूद 2019 में, जिसने दीपक बैज को थोड़ा बड़ा नेता बना दिया था।
जी जी
ऐसा ही था। इसके बाद का अगर हम देखें 2023 का विधानसभा चुनाव, जिसमें दीपक बैज प्रदेश अध्यक्ष भी थे पार्टी के, खुद विधानसभा लड़ने के लिए कूद भी गए थे, प्रदेश अध्यक्ष पद छोड़ा भी नहीं था, ऐसे ही था, और जमकर हार गए,
जी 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 जी
ऐसे ही था,
जी चित्रकूट सीट से।
चित्रकूट सीट से हार गए।
अब आप सोचिए, मैं प्रदेश अध्यक्ष भी रहूंगा, मैं सांसद भी रहूंगा, मैं विधानसभा भी रहूंगा, जो बोल नहीं पाए वो दीपक बैज, वो ये था कि मैं मुख्यमंत्री भी बनूंगा।
जी।
मुख्यमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा ने उनको विधानसभा में उतार दिया था। अब यहाँ से भाजपा ने किसको टिकट दी है?
ये महेश कश्यप हैं।
हाँ।
ये मुख्य रूप से संघ की पसंद है।
अच्छा।
ये बजरंग दल वगैरह से जुड़े रहे हैं और अभी अनुसूचित जनजाति मोर्चा के जिला अध्यक्ष हैं।
हाँ। अच्छा।
और ये यहाँ दावेदार थे पूर्व मंत्री, पूर्व सांसद दिनेश कश्यप, मजबूत दावेदार थे।
हाँ। हाँ।
पूर्व विधायक थे सुभव कश्यप, वो थे।
हम्म।
इसके अलावा महेश गागड़ा काफ़ी नाम थे, रमन सिंह वगैरह उनको पसंद कर रहे थे कि उनको दिया जाए, लेकिन एकदम नए चेहरे को लाके चौंका दिया,
हाँ। हाँ। ये पहले लड़े हुए नहीं हैं।
नहीं लड़े हम।
हम्म।
और अब ये महेश कश्यप, अब इसमें थोड़ा सा इनके चुनाव मैदान में उतरने से समीकरण थोड़ा सा अलग हुआ है।
हम्म।
दीपक बैज जो कल तक ये मान रहे थे कि नहीं, उनकी ये था कि अगर दिनेश कश्यप या फिर महेश गागड़ा को टिकट मिलती तो शायद ना लड़ते, फिर वो बहाना बन जाता कि लोकसभा चुनाव प्रचार में रहते हैं, लेकिन अब हो सकता है कि वो चुनाव मैदान में उतर जाए।
हाँ हाँ। जबकि मेरी जानकारी यह है, पार्टी ने दीपक बैज को बार बार कहा है, आपको अगर चुनाव लड़ना है तो बताओ, हम किसी और को अध्यक्ष बनाएंगे, आपको चुनाव लड़ना है तो बताओ, ना ये बता रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं।
जी। जी। जी, महेश गागड़ा के साथ दीपक बैज एक ही हॉस्टल में रह के पढ़ाई किए हैं, तो निजी संबंध है, तो थोड़ा सा आमने सामने टकरा रहे थे।
हम्म। हम्म।
अब उनके लिए सुविधाजनक स्थिति ये हो गई है कि महेश कश्यप चुनाव मैदान में हैं।
हम्म। ऐसा तो अब आपको लगता है कि दीपक बैज लड़ लेंगे?
जी। ज़्यादा चांसेस हैं कि वो लड़ लें।
अच्छा, चलिए हम आज की सेकंड लास्ट सीट पर आते हैं, कांकेर पे। कांकेर दिलचस्प सीट है। यहाँ से 2004 के चुनाव में गंगा पोटाई, ये उम्मीदवार थी सोहन पोटाई, एक ही बिरादरी के थे, आदिवासियों के भीतर भी आदिवासी रिजर्व सीट भी है। तिहत्तर हजार से कांग्रेस की गंगा पोटाई यहाँ हार गई थी। इसके बाद अगला चुनाव हुआ फूलो देवी नेताम और उनके सामने सोहन पोटाई, फिर कांग्रेस यहाँ से हार गई, उन्नीस हजार से हारी। 2014 का चुनाव, फिर फूलो देवी नेताम को टिकट दी कांग्रेस ने, विक्रम उसेंडी थे बीजेपी के, पैंतीस हजार वोट से मोदी लहर में विक्रम उसेंडी जीत गए। ज़्यादा वोट से नहीं जीत पाए, कम वोटों से जीते थे। 2019 का चुनाव, बीरेश ठाकुर कांग्रेस के, मोहन मंडावी बीजेपी के, बीरेश ठाकुर 5377 वोट से हारे, एकदम ही कम वोट से हार थी।
जी।
शायद प्रदेश में सबसे कम वोट से हारे थे हारने वालों में ये, ऐसे ही था, कांग्रेस के हारने वालों में सबसे कम वोट से हारे थे।
जी, सबसे कम वोट से हारे।
कांग्रेस पार्टी की ऐसी चर्चा है कि यहाँ से बीरेश ठाकुर को दोबारा टिकट दी जा सकती है, चूंकि इतने कम वोट से हारे थे। और दूसरा, इन्होंने विधानसभा चुनाव में कांकेर संसदीय सीट से खूब काम किया है, ऐसी भी चर्चा है।
काम किया। जी।
उनके काम करने का नतीजा ये रहा है कि कांग्रेस पार्टी कांकेर सीट से बयासी हजार तीन सौ वोट से आगे है अभी, ऐसे ही है।
जी। जी।
एक संसदीय सीट से कांग्रेस पार्टी बयासी हजार तीन सौ वोट से आगे है, छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है ये।
जी।
ठीक है, यहाँ से अब किसको दिया है बीजेपी ने?
जी। भाजपा ने भोजराज नाग को दिया है, टिकट प्रत्याशी बनाया है।
हाँ। हाँ।
ये अंतागढ़ से विधायक रहे हैं और आपको याद होगा कि ये अंतागढ़ टेप कांड है, ये उसी समय चर्चा उपचुनाव में लड़े थे और विधायक बने थे, ये उसी समय चर्चा में आया।
हाँ। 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 हाँ।
और उससे भी ज़्यादा आपको याद होगा मतांतरित आदिवासियों को आरक्षण
हम्म। जो एक मुद्दा चला रहे थे डीलिस्टिंग का, वो डीलिस्टिंग का आंदोलन के दो मुखिया में से ये एक थे, अपनी टेलीफोन पे ही बात हो पाई थी इनसे।
जी। डीलिस्टिंग का, एक थे, बात हुई जी जी।
एक इधर के थे, सरगुजा तरफ के थे, गणेश राम भगत, और एक ये थे।
गणेश राम भगत। जी। भोजराज नाग।
जो आदिवासी ईसाई बन गए हैं उनको डीलिस्ट किया जाए, आरक्षण से के लाभ से हटाया जाए, ये आंदोलन चलाने वाले हैं भोजराज नाग, जो कि कांकेर से कैंडिडेट बनाए गए हैं बीजेपी के।
जी। जी।
आपको लगता है अच्छे कैंडिडेट हैं?
आप सक्रिय तो हैं, काफ़ी मजबूत हैं, जितने उपलब्ध नामों में से अच्छे हैं और संघ की पसंद है ये भी, और संघ का एजेंडा को फुलफिल करते रहे, जो मतांतरित आदिवासी वाला जो चक्कर था वो भोजराज नाग के लिए है,
हाँ। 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 ऐसा, और वीरेश ठाकुर कांग्रेस से वहाँ के कैंडिडेट रहेंगे, ऐसे आसार हैं।
कैंडिडेट हैं, आसार हैं।
ठीक है। रायपुर सीट, आखिरी सीट आज की चर्चा की, बड़ी दिलचस्प सीट है रायपुर। राजधानी किसी भी प्रदेश में रहे दिलचस्प रहती है। यहाँ से श्यामाचरण शुक्ला कैंडिडेट थे रमेश बैस के मुकाबले 2004 में।
जी।
श्यामाचरण का ये आखिरी चुनाव था ये।
जी, आखिरी चुनाव।
हाँ, एक लाख उनतीस हजार वोटों से हारे थे श्यामाचरण, रमेश बैस जीते थे। रमेश बैस की किस्मत यही रही, मैं हालांकि भाग्य को नहीं मानता लेकिन नेता लोग मानते हैं इसलिए इस भाषा को बोल रहा हूँ। रमेश बैस की किस्मत ये रही कि कांग्रेस ने इनके खिलाफ कैंडिडेट रिपीट नहीं किए, हर बार बदल बदल के हारने के लिए देते रही।
जी।
ऐसे ही रहा, कभी श्यामाचरण, कभी विद्याचरण, कभी कोई और, ऐसा ऐसा ही बृजमोहन के साथ भी रहा।
जी। जी। जी।
इन दोनों का कुछ कांग्रेस में पैक्ट और पकड़ अच्छी रही, तो दोनों को अलग अलग कैंडिडेट ही हर बार मिले ऐसा।
जी।
अगला चुनाव था bhupesh baghel और रमेश बैस के बीच था। bhupesh baghel दुर्ग के नेता थे, यहाँ आके चुनाव लड़ा उन्होंने रमेश बैस के खिलाफ।
जी।
दोनों कुर्मी समाज के थे, सत्तावन हजार से हारे थे।
जी। जी।
bhupesh baghel 2004 की हार जो है आधी रह गई थी, लेकिन लड़े थे, बाहर से आके लड़े थे लड़े थे वो।
जी।
इसके बाद 2014 का चुनाव सत्यनारायण शर्मा को पार्टी ने दे दी टिकट रमेश बैस के मुकाबले। ये दोनों पहले मंदिर हसौद विधानसभा सीट से भी एक दूसरे के सामने रह चुके थे, ठीक है।
जी।
सत्यनारायण शर्मा कांग्रेस पार्टी के एक लाख इकहत्तर हजार वोटों से हार गए थे, ठीक है।
जी।
रमेश बैस, फिर हर बार रमेश बैस का ही नाम आता था यहाँ से, जब तक पार्टी ने उनको 2019 में अच्छा खासा जलता हुआ बल्ब को बदल नहीं दिया, बदल के उन्होंने सुनील कुमार सोनी को टिकट दी, ठीक है।
जी। जी। जी।
सुनील सोनी ही बोलते हैं, पता नहीं इसमें नाम चुनाव में उन्होंने सुनील कुमार सोनी क्यों लिखा, किसी को धोखा ना हो जाए, मेरा कुछ लेना देना है।
जी।
तो यहाँ पे सुनील सोनी को छत्तीसगढ़ के इतिहास का शायद एक सबसे बड़ा जीत हासिल हुई यहाँ पे।
जी। जी।
प्रमोद दुबे कांग्रेस पार्टी के मेयर रह चुके थे यहाँ, उनको मोदी लहर में 2019 में सुनील सोनी ने तीन लाख सत्ताईस हजार वोटों से हराया था, तीन लाख सत्ताईस हजार वोटों से हराया था।
मेरे थे। जी। जी।
अपार जीत लेके आए थे ये।
जी।
और विधानसभा चुनाव 2023 में रायपुर संसदीय सीट से एक एक विधानसभा सीट कांग्रेस ने हारी, उसकी हार जो थी दो लाख सैंतालीस हजार तक पहुंच गई।
जी। जी।
ऐसे ही था।
जी।
क्यों हारी थी ये एक एक विधानसभा सीट कांग्रेस पार्टी रायपुर संसदीय सीट की?
भाटापारा हारी है, शिवरतन शर्मा पुराने नेता थे और विधायक के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी तो रह ही जाता है लगातार।
हाँ। हम्म। नहीं, यहाँ कांग्रेस क्यों हर सीट हार गई रायपुर लोकसभा की?
देखिए, पहले कारण तो जो शहर में जो माहौल था, मेयर को लेके ज़्यादा नाराज़गी थी, एजाज ढेबर को लेके, निगम की कार्यप्रणाली को लेके, जो अब अब उभर के सामने आ रहा है।
अब उभर के सामने आ रही है।
अब वो उस समय दबे छिपे था, तो उससे एक माहौल शहर के भीतर बन ही गया था।
हम्म।
तो आप शहर की लीड आप देखते जाए, बृजमोहन सड़सठ हज़ार, मुड़वत तिरालीस हज़ार और इसी तरह के सब तिरालीस चौवालीस हज़ार से दिखते रहा।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये बड़ी वजह यही थी।
अपन कई बार उसकी चर्चा कर भी चुके हैं कि राम सुंदर दास को कैसे घेर के मारा गया।
कर चुके हैं जी। महादेव सट्टा से लेके शराब और दुनिया भर के सारे मामलों में तो ये सब इन्वॉल्व होते रहे, मामले सामने आते रहे, तो ये सब वजह थी।
हम्म। हम्म। और बृजमोहन के खिलाफ कांग्रेस ने राम सुंदर दास को, महंत राम सुंदर दास को टिकट भी दी और उनके हारने का पुख्ता इंतजाम भी कर दिया।
जी।
वहां पर एजाज ढेबर को उनका चुनाव संचालक बनाकर, ऐसे ही था।
जी। बिल्कुल।
तो वो नतीजा ये रहा कि बृजमोहन पूरे प्रदेश में सबसे अधिक सीटों से जीते और भाजपा ने उनको उम्मीदवार बना दिया।
जी। जी।
ये बृजमोहन अभी जो विधायक हैं प्रदेश में, विधानसभा में, इनमें सबसे सीनियर हैं क्या?
जी जी। सबसे सीनियर है और ये चौंकाने वाला नाम है क्योंकि पहले चर्चा में नहीं थी कि बृजमोहन चुनाव लड़ेंगे।
हाँ। हाँ।
जब टिकट तय हुई तो बाकायदा ये नाम होल्ड किया गया। टिकट घोषणा से पहले इनके पास राष्ट्रीय अध्यक्ष का फ़ोन आया कि हमने आपको सोचा है, मोदी जी चाहते हैं कि आप लोकसभा लड़ें, आपका क्या विचार है?
हम्म। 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 हाँ।
तो मोदी जी चाहते हैं, फिर उसके बाद तो विकल्प नहीं रह जाता।
हाँ।
तो इनको हाँ करना पड़ा, क्या करना पड़ा।
हाँ।
बड़ी अच्छी बात यह है कि इन्हीं के बैचमेट मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान हैं, जो लोकसभा विदिशा से लड़ रहे हैं, ये भी हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये अच्छा वो हुआ।
हाँ।
अब सरकार में मंत्री नहीं रहेंगे।
हम्म।
अब
मैं कल देख रहा था रायपुर का एक कोई टीवी चैनल बृजमोहन से बात करने के बाद में ये कह रहा था भूतपूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल अभी इस्तीफा दे दिए हैं क्या?
जी। जी। नहीं, इस्तीफा अभी देने का प्रश्न ही नहीं उठता।
तो कैसे समाचार बुलेटिन में उनके बारे में कह दिया गया भूत? मेरे पास वीडियो क्लिप है उसका, मैं दिखाना नहीं चाहता।
जी, लोग ये जी जी। हम्म।
भूतपूर्व मंत्री कहा गया है बृजमोहन को, इस्तीफा तो नहीं दे दिया है कल?
जी बिल्कुल नहीं, अभी देने का विषय ही नहीं है।
ऐसा?
आप लोग ये मानते हैं कि इतनी भारी भरकम जीतते रहे हैं, उनकी लोकप्रियता है तो, और कांग्रेस से दावेदार बहुत मजबूत आ नहीं रहे हैं कि जो भी मांग रहे हैं टिकट के लिए तो खर्चा कौन उठाएगा, ये बात आ रही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ऐसी स्थिति में इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल
यानी चर्चा से अधिक खर्चा का चर्चा है।
चर्चा है, तो उनके लिए कोई मुश्किल नहीं रहेगी, आसान।
हम्म। लेकिन शशांक एक बात बतलाओ, आप तो बहुत समझदार हो राजनीतिक विश्लेषण में, ये बात मुझको बतलाओ, रायपुर से बीजेपी के जो आधा एक दर्जन नेता थे जो टिकट चाह रहे थे, चाहत तो बहुत लोगों की रहती है, मैं किसी पार्टी में नहीं हूं, नहीं तो मेरी भी चाहत रहती कि मुझको कहीं से टिकट मिल जाए।
जी। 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 जी।
बृजमोहन जो हैं ये तो अच्छा भला मंत्रालय चला रहे थे, काम कर रहे थे।
जी।
माँ गुजरी, अगले दिन उन्होंने मंत्रालय की बैठक ली, ठीक है, जो देखने में तकलीफ भी हो रही थी।
जी। जी।
एक दिन पहले माँ का अंतिम संस्कार हुआ और उन्होंने मंत्रालय की बैठक ली, क्योंकि स्कूलों की किताबों का मामला है, निपटाना जरूरी था, तो उन्होंने किया वो।
जी। जी। जी।
मैं ये समझना चाहता हूँ कि भाजपा ने आज जब ये कहा जा रहा है कि मोदी की लहर में अम्बा बम्बा खम्बा जिसको भी टिकट देंगे कोई भी जीत जाएंगे, ऐसा कहा जा रहा है।
जी। जी। जी।
मुझको कहा है, भाजपा के कुछ लोगों ने कहा है कि आज तो अम्बा बम्बा खम्बा जिसको भी कमल छाप मिलेगा वो जीत जाएगा चुनाव, ऐसा मानना है बीजेपी के लोगों का।
जी। जी।
ऐसे में बृजमोहन जैसे वजनदार, जो मेरे हिसाब से तुरुप का इक्का है, नहीं, जो तुरुप का इक्का है, इनकी जीत रमन सिंह से भी बड़ी रही, vishnudev साय से भी बड़ी रही, सब विधायकों से बड़ी जीत रही इनकी।
जी। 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 जी।
ऐसे तुरुप के इक्के को ऐसे सीट में क्यों झोंक दिया गया जिसका कि जीतना बीजेपी के लिए वैसे ही तय है। दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ बैसठ के गड्ढे में है कांग्रेस इस संसदीय सीट में, तो क्यों क्यों ऐसी जरूरत लगी?
जी। जी।
यानी मोदी के नाम का जादू जो है वो बाकी सीटों पे कायम है, केवल रायपुर संसदीय सीट पे कम रहेगा, ऐसा थोड़ी है।
देखिए, कुल मिला के जो बात आ रही है वो किसी भी सूरत पे इनको राज्य की राजनीति से केंद्र में भेजने की मंशा दिख रही है। जो एक एक अभी थोड़ी सी अलग हट के बता रहा हूँ, राजीव कुंभ का उद्घाटन हुआ तो साधु संतों ने उद्घाटन मौके पे कहा कि हम बृजमोहन जी को मुख्यमंत्री बन देखना चाहते थे, पता नहीं बन नहीं पाया ऐसा, ये उनको अफसोस जाहिर कर रहे थे।
ऐसा? हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो खैर वो अलग विषय है, लेकिन कुल मिला के जो संकेत यही मिल रहे थे कि राज्य की राजनीति से अलग हट के केंद्र में भेजें, तो यही एक वजह थी कि उनको शिवराज सिंह।
ऐसा जैसा शिवराज सिंह को राज्य की राजनीति से हटा के केंद्र में ले जा रहे हैं, और बृजमोहन जितने वरिष्ठ व्यक्ति अगर केंद्र में जाएंगे तो एक संभावना ये भी रहेगी कि अगला मंत्रिमंडल जो रहेगा उसमें लिए जा सकते हैं, ये इतना तजुर्बा है, इतने वरिष्ठ हैं ये।
बिल्कुल बिल्कुल। और जी। जी। लिए जा सकते हैं, इतना तजुर्बा जी। अच्छा, मंत्रिमंडल में ये है कि मुख्यमंत्री भूपे vishnudev साय दोनों बैचमेट ही है समझो, दोनों 1990 में विधायक बने थे पहली बार, और लेकिन बाकी सब इनसे काफ़ी जूनियर है, काफ़ी जूनियर है जी।
vishnudev साय। हम्म। बाकी सब बाकी सब जूनियर हैं। हम्म।
तो अब ये है कि उनके लिए कोई नया चेहरा भी सामने आ जाएगा और बृजमोहन जी केंद्र में राजनीति करेंगे, ये बहुत क्लियर वो दिया गया है।
हम्म। हम्म। ये श्यामाचरण और विद्याचरण के बीच जो एक सहमति थी दोनों भाइयों में कि एक केंद्र की राजनीति करेंगे, एक राज्य की करेंगे।
जी।
मोदी और शाह ने बहुत सारे नेताओं के लिए ये ऐसे इक्वेशन पलट दिए, दिल्ली से बड़े बड़े नेताओं को विधानसभा लड़वा दिया, यहीं पे छत्तीसगढ़ में ही चार सांसदों को लड़वा दिया विधानसभा, है ना।
जी। पलट दिए। जी। जी। बिल्कुल।
जो रेणुका सिंह जो आ, वो थी केंद्र में मंत्री रह चुकी थी, उनको यहाँ पे विधानसभा का चुनाव लड़वा दिया।
जी। इसके अलावा आप मध्य प्रदेश में देखिए, केंद्र में बड़े ताकतवर रहे कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र सिंह तोमर और प्रहलाद पटेल, सबको राज्य में भेज के वहाँ वो मंत्री बना दिए, किसी के स्पीकर बन गए।
ताकतवर रहे हुए कैलाश विजयवर्गीय।
तो ये इस तरह का रहा।
हो सकता है, हो सकता है कि लोगों के तजुर्बे का वहाँ पे ज़्यादा फायदा हो सके।
जी।
आपको ध्यान है जितने ऑल इंडिया सर्विस के जो अफसर रहते हैं, इनमें से कई लोग डेपुटेशन पे दिल्ली चले जाते हैं पाँच साल सात साल के लिए, फिर पाँच साल सात साल के बाद फिर वो राज्य में लौट के आते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का तजुर्बा लेकर।
जी। जी। जी।
तो हो सकता है कि बृजमोहन जी एक चुनाव दो चुनाव के बाद में केंद्रीय मंत्री का तजुर्बा लेकर फिर राज्य की राजनीति में आए, ये भी हो सकता है।
जी। जी।
अभी मेहनती हैं वो, बहुत काम करते हैं, संभव है।
हाँ, संभव है। जी। जी।
मैं आखिरी में इसलिए रख रहा था रायपुर को कि ये सवाल जो मैं शशांक से पूछना चाहता था, क्यों बृजमोहन को लड़वाया जा रहा है? यहाँ तो कोई भी खंबा बम्बा लड़ लेगा और मोदी के नाम पे जीत जाएगा, ऐसा माहौल है। कितना दो लाख सैंतालीस हजार के गड्ढे में है कांग्रेस पार्टी। मैं कांग्रेस पार्टी रायपुर संसदीय सीट में है, कैसा कैसी हालत में है देखें तो एक गड्ढे में से इतना सा ये पंजा निकले हुए दिखता है, इतना सा पंजा ये हिलता है, बस गड्ढे के इतना ही ऊपर है पंजा। ऐसी कांग्रेस पार्टी की यहाँ दुर्गति है रायपुर संसदीय सीट में। बीजेपी बृजमोहन के बिना भी बीजेपी जीत सकती थी, लेकिन होगा मोदी और शाह की स्कीम कुछ बड़ी होगी बृजमोहन के लिए, इसलिए शायद दिल्ली ले जाना चाह रहे होंगे।
जी।
फिलहाल आज हम बात यहीं पे ख़त्म करते हैं और हम आपके बीच कुछ नई जानकारी लेकर, कुछ नया विश्लेषण लेकर मौजूद रहेंगे।
जी।
आज की ये बातचीत केवल भाजपा की 11 लोगों की लिस्ट तक सीमित थी। कांग्रेस की चर्चा हमने उस प्रसंग में कर ली और बाकी किस्सा कहानी जो है उसने इसको थोड़ा लंबा कर दिया।
जी।
आप भी बर्दाश्त कीजिएगा, हम आपसे फिर मिलेंगे। आपको अगर हमारी ये बातचीत अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी भेजिएगा कि राजनीति की ज़रा चर्चा समझ लो, सुन लो। और हाँ, एक छोटी सी अपील चलते चलते, अगर आप दोपहिया चलाते हैं, बैठते हैं उसके ऊपर, तो हेलमेट लगा कर रखिए, हेलमेट का बेल्ट बांध कर रखिए, किसी हादसे की हालत में वही आपकी ज़िंदगी बचाएगा। आपको बतला दूं मैं, दो दिन पहले यहाँ पर एक टक्कर हुई है छत्तीसगढ़ में, एक मोटरसाइकिल पे तीन थे, एक पे दो थे, चार लोग मौके पे मर गए, मौके पर मर गए। पांचवा जो है गंभीर हालत में अस्पताल में था। क्या हुआ है मुझको नहीं मालूम, मेरी हिम्मत भी नहीं है देखने की। अपने सिर को बचा कर रखिए, आपका सिर सलामत रहे तो हमारा चैनल भी चलते रहेगा। फिर मिलेंगे।